हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी दोस्तों का एक बार फिर से स्वागत करता हूं एक और नए वीडियो में। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम आप सभी दोस्तों को बताएंगे कि आप लोग अपने मोबाइल फ़ोन में किस प्रकार से भोजपुरी पावर स्टार Pawan singh के सॉन्ग का फॉन्ट डाउनलोड करेंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं, कुछ दिनों पहले एक ही बहुत ही पॉपुलर सॉन्ग आया था जिसका नाम है najariya na lage। ये जो है सुपर डुपर हिट हुआ। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी दोस्तों को यही फॉन्ट प्रोवाइड करूंगा। जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल में देख ही चुका है, यह एक बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव फॉन्ट है जिसके माध्यम से आप अपने लिए एक बढ़िया से एल्बम poster design कर पाएंगे। यदि आपने अभी तक हमारी इस youtube channel technical RNG को सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में ही मिलेगा घंटे का बटन, उसे भी प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे द्वारा अपलोड किए जाने वाले सभी लेटेस्ट वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। सो फ्रेंड्स, हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें अपने मोबाइल फ़ोन में दो एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना होगा। पहला Unicode pad एप्लीकेशन, दूसरा Pixellab ऐप। इन दोनों एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने के बाद आपको Unicode pad एप्लीकेशन को ओपन कर लेना होगा। यहाँ पे आने के बाद आपको अपने उस फॉन्ट को यहाँ पे ऐड कर लेना है जिस फॉन्ट को आज मैं अपने इस वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड करूँगा। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं हमारे पास ये सब लिस्ट आ चुका है, तो हम यहाँ पे कुछ भी टाइप कर सकते हैं। जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं, हमारे पास जो कि आधा आधा अक्षर दिख रहा है, पूरा अक्षर नहीं मिलेगा फ्रेंड्स। तो हम यहाँ पे जो है आधे आधे अक्षर को लेके अपना जो है टाइप कर लेंगे। यदि आपको कोई परेशानी होती है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं एक एक वर्ड को हम जो है टाइप कर लेंगे। यदि आप नहीं ढूंढ पाते हैं तो आप आसानी से एकदम आराम से कीजिएगा, हो जाएगा। सो फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं कि यहाँ पे हम जो है टाइप कर चुके हैं। अब आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कॉपी का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। इस का इस कॉपी वाले बटन पे आपको टाइप करना है, यह जो टेक्स्ट है कॉपी हो जाएगा। उसके बाद आपको अपने दूसरे एप्लीकेशन Pixellab ऐप में चलना है। यहाँ पे आने के बाद आपको कुछ इस प्रकार से इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। सो फ्रेंड्स, यहाँ आपको न्यू टेक्स्ट पे डबल टैप करना है। उसके बाद यहाँ पे जो है आपको अपने उस यूनिकोड पे पेस्ट कर देना है। जैसे ही आप पेस्ट करेंगे तो आप लोगों के सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स, आपको ए वाले ऑप्शन पे टाइप करना है। राइट साइड स्क्रॉल करते हुए जाना है फॉन्ट वाले ऑप्शन पे। फॉन्ट वाले ऑप्शन पे जाने के बाद आपको माय फॉन्ट से सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पे आपको अपने इस फॉन्ट को सिलेक्ट कर लेना है। जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, यहाँ पे हम अपने फॉन्ट को ऐड कर चुके हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे अब आपको राइट साइड स्क्रॉल करते हुए चले जाने हैं स्ट्रोक के ऑप्शन पे, स्ट्रोक को इनेबल कर देना है। उसके बाद आपको जो है यहाँ पे फिर से वापस चले आना है कलर वाले ऑप्शन पे। कलर वाले ऑप्शन पे आने के बाद आपको ग्रेडियंट कलर सेलेक्ट करना है। जैसा कि यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं, इस कलर को बनाने के लिए आपको प्लस के चिन्ह पे टाइप करना है। अब आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ पे कुछ दूसरा भी कलर सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसा कि यहाँ पे मैं दूसरा कलर सेलेक्ट कर चुका हूँ, बट हमें यहाँ पे सेम वही कलर चूज करना है जिस कलर के माध्यम से यहाँ पे लिखा गया है।
सो फ्रेंड्स, आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं हमारा जो फॉन्ट है बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव देखने में लग रहा है। सेम यही फॉन्ट आज के इस वीडियो में आप सभी को प्रोवाइड करूंगा। सो फ्रेंड्स, आप हमारी इस वीडियो के पूरे लास्ट तक बने रहिए। इसको यहाँ इतना करने के बाद फ्रेंड्स आपको स्क्रॉल करते हुए चले जाना है इनर शैडो के ऑप्शन पे। इनर शैडो पे जाने के बाद आप किसी भी कलर में जो है इसे कर सकते हैं। जैसा कि आप थोड़ा सा लाइटन एंड ब्राइटन करना चाहते हैं तो वाइट में तो वाइट कर दीजिए, या फिर आप पीले कलर में करना चाहते हैं तो पीला कलर सेलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं हमारा जो है कलर बहुत ही अच्छे से सेलेक्ट हो चुका है। उसके बाद इम्बॉस पे जाना है, इम्बॉस को इनेबल कर देना है। अब आपको जिस तरफ ज़्यादा चमकीला चाहिए उसी तरफ आप जो है घुमा के सही के चिन्ह पे टैप कर दीजिए। उसके बाद आपको यहाँ लेफ्ट साइड में फ्रेंड्स पैडिंग कर देना है, थोड़ा ज़्यादा अच्छा दिखने लगेगा। अब आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं हमारा जो है पूरा का पूरा अक्षर दिखने लगा है। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे इतना करने के बाद यदि आपको यहाँ पे थ्री डी टेक्स्ट को इनेबल करना है तो थ्री डी टेक्स्ट के लिए आपको थ्री डी टेक्स्ट पे टैप करना है। अब यहाँ पे इनेबल कर देना है। इनेबल करने के बाद आपको सेकंड ऑप्शन चूज करना है। डेप्थ में आपको जो है तीन से चार या पाँच ही रखना है। उसके बाद कलर को सिलेक्ट कर लेना है। कलर सेलेक्ट करने के बाद आपको डार्क एंड जीरो परसेंट कर देना है। अब यहाँ पे आपको स्ट्रोक इनेबल्ड दिखेगा, इसको जो है डिसेबल कर देना, ओके। उसके बाद फ्रेंड्स यदि आप इसके जो है कलर को चेंज करना चाहते हैं थ्री डी टेक्स्ट के, तो आप यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करते हुए चले आइए अपने कलर के ऑप्शन पे, तो आप किसी भी कलर में इसे जो है कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे यदि आप ब्लैक में करना चाहते हैं तो आपको डार्क एंड हंड्रेड परसेंट कर देना है। यहाँ पे आपका जो है डार्क एंड एकदम दिखने लगेगा। ये आपको डार्क एंड नहीं चाहिए तो आप जो है जीरो परसेंट कर दीजिए, आपका डार्क एंड जो है रिमूव हो जाएगा। आई होप कि आपको यह वीडियो बहुत ही अच्छा लगा होगा। यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि हम ऐसे ही वीडियोज़ आप लोगों के लिए रोज़ लाते रहते हैं। सो फ्रेंड्स, बस आज के लिए इतना ही था। तो आपको हम फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो के साथ।